प्रोडिक्ट के लिए लेके आचुका हूँ मैंने यहाँ पर लोकल मार्किट से वन प्लस का एक फर्स्ट कोपी नेक पेंडे उसको खरीदा है तो आज की वीडियो में हम इसको अन्बॉक्स करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या इसके अंदर आपको देखने को मिलता है कैसा इसका sound quality है और इसका specific अने हो कैसा आपको देखने को मिलता है और क्या आपको original लेना चाहिए या फिर duplicate लेना चाहिए तो चलिए गैस अभी वीडियो को start करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको इसका retail पे के वो देखने को मिल जाता है original की तरही यहाँ पर यह box आपको देखने को मिल जाएगा original की बात करते हो कैस यहाँ पर one plus का जो bullet wireless 2 है उसका यह copied version है पर यहाँ पर आपको model number S9 देखने को मिल जाता है तो original का जो box है वो थोड़ा सा छोटा आपको देखने को मिलता है और उसके साथ आपको never settle का यहाँ पर branding देखने को नहीं मिलता है सिर्फ यहाँ पर आपको year का यह जो neck band वही देखने को मिलता है पीछे की बात करें तो कैस यहाँ पर आपको तीन color में यह available है red, yellow and यहाँ पर sky blue जैसा एक color है तो यह थीनो color आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर बात करें country origin की तो कैस यह चाइना से सब माल जो import करके इंडिया में आता है तो यहाँ पर चाइना का product आपको यह देखने को मिल जाता है product model की बात करें तो कैस यहाँ पर मैंने जिसे की बोला कि इस नई यहां पर आपको देखने को मिलता है original के अंदर यहां पर आपको 2 देखने को मिल जाता है यहां पर आप देख सकते है generic name है वो यहां पर लिखा गया है original name यहां पर लिखा गया है OnePlus Bullet Wireless 2 तो इसका यह original name है उसके बाद यहां पर बात करें MRP की maximum retail price के तो यहां पर 6000 रुपे लिखा गया है पर आपको आसानी से यह कोई भी local market है उसके अंदर 600 रुपे के अंदर देख रहे को मिल जाएंगे तो अगर आप भी कोई अच्छा सा और सस्ता वाला neckband Bluetooth earphone जो वो टून रहे है तो आपके लिए यह best होगा तो चुलिए अभी हम इसका unboxing करके देख लेते तो कुछ इस तरीके से यहां पर यह पूरा box से निकल जाता है तो OnePlus dial ही यहां पर आपको box देखने को मिल जाता है उसके अंदर आपको एक और box दिया गा है तो इस तरीके से यहां पर भी आपको OnePlus का branding देखने को मिल जाता है और यहां पर OnePlus का logo देखने को मिल जाएगा उसके बाद यहां पर हमारा यह फोने वो इसके साथ आता है नेक बेन इसके साथ आपको देखने को मिल जाएगा तो यह box से उसको हटा देते हैं, यहाँ पर बात करें गयाज, अंडर box के साथ आपको क्या-क्या मिलता है, तो एक यहाँ पर user manual, original की तरही यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, warranty card आप इसको कह सकते हैं, तो इसको भी हम side में रख देते हैं, यहाँ पर आपको 4 extra year tips देखने को मिलता है, और 2 इसके साथ आपको देखने को मिल जाएंगी, उसके बाद यहाँ पर एक आपको micro USB केबल दिया गया है, charging के लिए, उसके बाद यहाँ पर हमारा main जो neck पेंडे हो, कुछ इस तरीकी से आपको plastic cover के अंदर देखने को मिल जाएगा, तो चलिए आभी हम इसको भी निकाल देते ह तो गैस कुछ इस तरीकी से आपको ये neck पेंडे हो देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर बात करें original और duplicate की तो साथ आपको original के अंदर सभी जगह पर oneplus का जो logo गरा हो और देखने को नहीं मिलता है, और duplicate के अंदर आपको ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा, यहाँ बात क तो अच्छे प्लास्टिक से इसको बनाया गा है, तो वै बिल्ड कोलेटी तो काफी अच्छा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस तरके से आपको इसका बिल्ड कोलेटी देखने को मिल जाएगा, तो गैस आपको पीछे एक साइड यहाँ पर आपको तीन बटन द कर पाएगे, उसके बाद यहाँ पर आपको एक पावर बटन दिया गा है, जिससे आप म्यूजिक को प्ले पोज और इसको पावर ओफ या फिर ओन कर पाएगे, साथ में यहाँ पर आपको नीचे ही चार्जिंग के लिए यह एक पोर्ट दिया गा है, और उपर यहाँ पर लाइट देखने को मलती है और यहाँ पर आपको माइक का सपोर्ट इसी साइट देखने को मल जाता है, उसके बाद यहाँ पर उपर बात करें, तो उपर यहाँ पर आपको एस्टी काट के लिए भी स्लोट दिया गा है, साथ ओर अरिजिनल के अंदर यह नहीं आता है, इसको यूज कर सकते हैं तो चलिए आपको यह बीच वाला जो पटन यह उसको थोड़ी दिर तक प्रेस करके रखना है तो यहाँ पर लाइट अपने आप ही ओन हो जाएंगी यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के से यह ब्लू एंड रेट लाइट आपको देखने क को मिल जाती है तो चलिए आप यहाँ आपना फोन उसको प्रेड़ कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते इंस्टंटली यह कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पर भी आपको सेम मोडल नबर देखने को मिल जाता है यहाँ पर आप देख सकते बैटरी पसंटेज वगर अभी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी तो इस तरीकी से आप बड़ी आसानी से इसको प्रेड़ कर पाएंगे तो चलिए अभी हम म्यूजिक उसको प्ले कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ प्लस बटने उसको प्रेस करकर रखने आए तो वल्यूम अपने आप ही बढ़ जाएगा मैं आपको यहां से साउन्द क्वुलेटी सुना देता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं इतना वॉलियूम यहां पर आपको देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीकी से आपको इसका जो साउंड है और देखने को मिल जाता है यहां पर आपको बात करें वॉलियूम लेवल की तो कि इस वॉलियूम लेवल इसका काफी अच्छा है और साउंड कुलिटी है वह भी काफी बढ़ी है क्लियर साउंड आपको सुनाई देता है और यहां पर बात करें बेज की तो कि इस बेज इसके साथ आपको नॉर्मल सा देखने को मिल जाता है अगर आपको बेज ज्यादा पसंदी तो इसके लिए आप उरिजिनल या फिर दूसरा नेकबेंड या फिर एयरफोन साते उसको कंसिडर कर सकतें पर अगर आपको अच्छा वाला और सस्ता वाला नेक बेंड Bluetooth Earphones चाहिए तो आप इसको consider कर सकते हैं यह आपको 500-700 के अंदर देखने को मिल जाता है कोई भी local market यह वहाँ पर जाके आप इसको ले सकते हैं और यहां पर बात करें कि क्या आपको original लेना चाहिए या फिर duplicate लेना चाहिए तो आपके ऊपर है अगर आपका budget हो 1000 के नीचे का है तो इसके लिए आप यह वाला duplicate वाला है उसको खरीच सकते ही क्योंकि sound भी अच्छा है quality भी अच्छा है और आपको कम budget के अंदर अच्छा वाला जो earphone हो देखने को मिल जाता है उसी जेगबर गाइस बात करें कि अगर आपका budget हो 2000 या फिर उससे उपर का है तो इसके लिए आप original neckband ले सकते oneplus का या फिर दूसरा कोई भी अच्छा वाला neckband है उसको खरीच सकते है तो यह totally आपके उपर depend करता है आपको कौन सा वाला अच्छा लगता है अगर आपको यह वाला earphone हो अच्छा लगता है neckband अच्छा लगता है तो कोई भी local market है वहाँ पर जाके आप इसको ले सकते है unboxing के वह पसंद आया होगा अगर unboxing अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को like कीजीगा और इसे और भी नए वीडियो के लिए आप चैनल को subscribe कर सकते ही अगर आपको कोई भी नए product review के लिए request है तो आप मुझे जरूर सेक्मेंट सेक्षन में बताएगा तो try करूँगा कि ज हुआ